किसी भी Excel फाइल को हम मेल कैसे कर सकते हैं। जैसे ये हमारी Excel फाइल है, इसके अंदर हम डेटा देख सकते हैं। हमको बोला जाता है कि ये Excel फाइल हमको मेल कर दो या व्हाट्सएप पे दे दो, या इसके अंदर जो डेटा है ये एक रिपोर्ट हमने तैयार कर रखी है। हमको बोला जाता है कि इस रिपोर्ट को पीडीएफ में बनाकर हमको व्हाट्सएप कर दो या मेल कर दो। तो वो हम कैसे करेंगे, यहाँ पर हम दोनों के बारे में जानेंगे। पहले हम इस रिपोर्ट को पीडीएफ के अंदर तैयार कर लेते हैं। इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर हम देखेंगे इस बाकी डेटा को हमें नहीं भेजना है तो इसको हमने सेलेक्ट नहीं किया। जितना डेटा हमको भेजना है उतना हमने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर हम पेज लेआउट के ऊपर आएंगे। यहाँ पर ऑप्शन है प्रिंट एरिया, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर ऑप्शन है सेट प्रिंट एरिया, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब हम फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, प्रिंट। यहाँ पर हम देख सकते हैं डेटा का प्रीव्यू हमको शो हो रहा है। जितना डेटा हमने सेलेक्ट किया था उतना ही डेटा हमको यहाँ पर शो हो रहा है। यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे Microsoft print to PDF. Print के ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम फाइल को नाम दे देंगे और सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। फाइल हमारी पीडीएफ के अंदर सेव हो गई है। अब जानते हैं इसको हम मेल या व्हाट्सएप पर कैसे भेजते हैं। फाइल को मेल पर कैसे भेजते हैं पहले हम वो जानते हैं। तो ये गूगल क्रोम हमने ओपन कर लिया है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमको ऑप्शन मिलता है Gmail. अगर आपने अपनी Gmail को ओपन नहीं कर रखा है तो यहाँ पर हम अपनी आईडी पासवर्ड बताकर लॉगिन कर लेंगे। अगर आपने पहले से लॉगिन कर रखा होगा तो सीधा आपकी मेल ओपन हो जाएगी। यहाँ पर मैं इसको जल्दी से ओपन कर लेता हूँ। अब मेल को भेजने के लिए हम कंपोज के ऊपर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर हम मेल आईडी बता देंगे किसको हम ये फाइल मेल करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर है subject. Subject के अंदर हम चाहे तो फाइल का नाम डाल सकते हैं या सीधा हम यहाँ पर लिख देते हैं Excel फाइल। अब यहाँ पर अगर आप लिखना चाहते हैं कि ये फाइल हम क्यों भेज रहे हैं या इस फाइल के अंदर क्या है तो उसको आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अभी हम जो फाइल भेज रहे हैं इसके अंदर हमारी सेल की रिपोर्ट है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं hello sir, I am attaching sales report.
यहाँ पर लिख देते हैं थैंक यू. अब फाइल को हम यहाँ पर अटैच कर लेते हैं। यहाँ पर हमको ऑप्शन शो हो रहा है अटैच फाइल, ये पिन बनी हुई है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब जहाँ पर हमारी फाइल होगी उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं पीडीएफ वाली फ़ाइल, इसके साथ साथ Excel वाली फ़ाइल भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर हम देख सकते हैं दोनों फाइल हमारी यहाँ पर आ गई हैं। अब सेंड के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो फाइल हमारी मेल के ऊपर चले जाएगी। अब यहाँ पर हमने अपनी ही मेल डाली थी, तो जिसको भी ये मेल जाएगी उसको ये इस तरीके से दिखाई देगी। अब इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है सेंट, तो यहाँ पर आकर हम देख लेंगे जो हमने अभी मेल किया वो सक्सेसफुली सेंड हो गया है या नहीं। यहाँ पर हम देख सकते हैं मेल हमारा सक्सेसफुली चला गया है। यहाँ पर टाइम दिखा रहा है कि हमने ये मेल कब किया है। बात करते हैं कि व्हाट्सएप पे कैसे भेजेंगे। ये हमने व्हाट्सएप पे लॉगिन कर रखा है। जिसको भी हमें ये फ़ाइल व्हाट्सएप पे भेजनी है उसको हम यहाँ पर ओपन कर लेंगे। यहाँ पर भी हमको पिन शो हो रही है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर ऑप्शन है डॉक्यूमेंट, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। जहाँ पर हमारी फ़ाइल होगी वहाँ पर हम आ जाएंगे। यहाँ पर भी मैं Excel वाली फ़ाइल और पीडीएफ फ़ाइल दोनों को ही सिलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद हम ओपन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमको दोनों फाइल शो हो रही हैं। यहाँ पर सेंड के ऊपर हम क्लिक करेंगे, फाइल हमारी सेंड हो जाएगी। तो इस वीडियो के अंदर हमने जाना किसी भी Excel फाइल को हम मेल पर या व्हाट्सएप पर कैसे भेजते हैं।